ना हार में ना जीत में, किंचित नहीं भेवीत में, संगरत्स पत्पे ये भी सही वो भी सही नमस्कार जैहिन, स्वागत है आपका एग्री मंदर यूटूब चैनल पर और मैं हूँ आपका दोस्त संजय विश्व कर्मा इस वीडियो में हम बात करेंगे, IBPS AFO के लिए Special Series, जिसका यहाँ पर Part 2 होने वाला है, अब की बार AFO पर, जी हाँ, यहाँ यहाँ पर हम Top 20 Questions को जानेंगे, जो की आपके होटी कल्चा सब्जेक्ट से काफी important questions, जो की IBPS के अलग-अलग years में आई हुए हैं, अलग-अलग important topics, त अगर आप IBPS AFO की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको इस वीडियो के साथ आखरी तक बने रहना है, और इस वीडियो की लिंक को अपने दोस्तों के शाँ शेयर जरूर करना है, सबसे पहले हम बात करेंगे, Part 1 जो के अभी हाली में हुआ है, उसकी लिंक आपको description box में मिल जाए तो एक किस पोशकता दिब के कारण ये होता है, ये आपका AFO 2016 में आया होगा कोशन है, internal necrosis in mango या फिर internal cork in apple ये boron के कारण होता है, और काफी important ये कोशन है क्योंकि ए एक्जाम में आया हुआ है, अब हम बात करेंगे आज के कोशन नमर 1 के बारे में, यहाँ पर बात हो रह ये आपका AFO 2016 में आया हुआ कोशन है, ये आपका AFO 2016 में आया हुआ कोशन है, तो ये काफी important कोशन है, basic कोशन है, लेकिन एक्जाम में आता है, इसका अलाबा आगे बात करें कोशन नमर 2 की, which nutrients deficiency is responsible for little leaf in mango and mortal leaf of citrus, यहाँ पर बात हो रही है, mortal leaf of citrus और little leaf in mango, सब लोग जानते है, जिंक के काराणिया समस्य होती है, राइट आंसर होगा जिंक, इसके अलाबा आगे बात करेंगे, कोशन नमर 3 की, तो यहाँ पर बात हो रही है, money allocated for 1 hectare horticulture crops as per national horticulture mission, यानि NHM, तो यहाँ पर कितनी money allocate किया गई है, 2017 में आया होगा कोशन है, और यहाँ पर अगर इसके right answer की हम बात करेंगे, तो 15 लाख पर nursery हाँ पर money allocate की गई है, important question है, I hope आपको समझ में आया होगा, यानि कि यह current affair से कोशन आया होगा था, और यह काफी अच्छा कोशन है, scheme से related कोशन है, NHM से, ठीक है, इसके लाख आगे बात करेंगे, कोशन नमर चार की, यहाँ पर बात हो रही है, causal agent की बात कर रहा है, black mildew in mango, black mildew in mango, plant में जो है causal organism क्या होना चाहिए, तो maleola, mangy fairy, causal organism है, black mildew in mango, अच्छा कोशन है, याद रखिएगा, इसके ल bacterial sport in citrus, तो bacterial sport in citrus के लिए agent क्या है, तो जन्तो मनास, compass tris, variety है, citry, यह important है, यह भी आपका IVPS, AFO में आया हुआ कोशन है, आपको इसको याद रखना है, इसके लाख आगे बात करेंगे, economic life spawn of coconut in years for coconut palm, यानि कि एक average जो life होती है, coconut की, वो कितना होता है, या फिर आर्थिक जीवन भी हम बोल सकते हैं, आपर, लगवक 60 साल के आसपास यह age limit होती है, तो अच्छा कोशन है, coconut से exam में आया हुआ कोशन है, इसके लाख आगे बात करेंगे, which one of the variety of mango, यानि कि निमले खितमे से कौन जो है, sorry, onion की variety है, which one of the variety of onion, इसमें प्याज की कौन सी variety है, तो agri found, dark red, agri found red, नासिक red, ठीक है, N53, यह कुछ famous variety हैं, onion की, और according to option यहाँ पर जो है, agri found जो है, काफी important variety है, onion की, इसके लाख बात करें, black heart of potato, तो आप सब लोग जानते हैं, यह oxygen की deficiency के कारण होता है, और यह एक disorder होता है, तो right answer होगा, oxygen deficiency disorder, काफी important यह question है, याद रखेगा, और यह आपके AFO के exam में, आया हुआ question है, इसके लाख बात करेंगे, citrus cracking, citrus cracking जो है, boron की कारण होता है, citrus में cracking होने लगती है, citrus, जो fruits होते हैं, वो फटरने लगते हैं, उसी को हम citrus cracking कहते हैं, तो right answer होगा, deficiency of boron, काफी important यह question है, इसके लाख आगे बात करेंगे, question number 10, तो यहाँ पर बात हो र organic farming, अगर NHM के अंदर National Horticulture Mission के according, अगर हम organic farming को जो है, adopt करते हैं, तो हमको कितना minimum amount मिलेगा, तो यहाँ पर 10,000 पर hectare, यहाँ पर आपको amount मिलेगा, for organic farming, यह important है, और यह NHM से आप देख सकते हैं, दो question आगये हैं, कि यह आपका important है, हम जो है, इस बार थोड़ा सा अलग करने आपके AFO के लिए, पहले हम आपको subject wise questions देंगे, जैसे कि अभी part 1 हुए है, वो होटी कल्चर का है, part 2 भी होटी कल्चर का, part 3 भी होटी कल्चर, यानि कि 4-5 part में हम जो की previous AFO के अलग-अलग साल में जो exam आए है, subject wise, पहले उनको cover करवाएंगे, फिर उसके बाद हम उनका top 20 questions कोशन भी लाएंगे, और आगे exam तक या exam के पहले तक हम आपको mix question भी देंगे, और exam के कोशन में पहले, जैसे कि इस बार भी हमने आपको 2 mock video यानि full length mock test भी हमने आपको दिये थे, वीडियो के माध्यम से भी तो वो भी हम आपको देंगे, इसके लिए आपको video के साथ बने रहना है, इसलिए channel को आपको subscribe कर लेना है, और दोस्तों के शेयर करके बताना है कि agree mantra पे, इस बार EFO 2,22 के लिए फिर से नई सीरीज स्टार्ट हो गई है, चलिए question number 11 की बात करेंगे, which of the following is a disease causing pathogen in citrus group, citrus group में कौन सा disease causing pathogen हो सकता है, यहाँ पर option के according अगर हम बात करेंगे, त तो phytopthora paracity का disease causing agent हो सकता है, आपका citrus group के लिए यह आपको याद रखना है, प्लाज्मो पूरा vitikola, जो है, वो mildew से related है, ठीक है, यह ग्रैप में लगता है, इसके अलावा बात करेंगे, question number 12, which of the following is a disease causing pathogen in mango group, अब देखिए लगबग 2-3 question आ गया है, जो disease causing, disease causing आ है, यह स के लिए कौन सा disease causing pathogen है यह आपर, तो collateral trichum, goliosporites जो है, वो आपका mango के लिए causal organism है, यह आपको याद रखना है, रोग जनक है, इसके लावा आगे बात करें, under PMFBY, यानि कि प्रधान मंत्री फशल भीमा योजना, the premium percentage to be paid by farmer of the total cost for commercial and horticulture crops, simple भाशा में बात करें, तो यहाँ पर इसने premium rate पूछी है, PMFBY यानि कि प्रधान मंत्री फशल भीमा योजना की, तो आप सब लोग जानते हैं कि 1.5% जो premium रहती है, वो आपका रभी के लिए रहता है, 2% premium जो होता है, आपका खरीब के लिए होता है, इसके लावा 5% जो premium होता है, वो आपका horticultural crops के लिए होत PMFBY जो है, हर साल हर एक exam में कहीं न कहीं से question आते हैं, तो इसी scheme को आप अच्छे से cover कर लीजेगा, प्रधान मत्री फशल भीमा योजना, सिचा योजना, स्वेल हेल्थ कार्ड, इनाम, इस से exam में question जरूर आते हैं, आगे बात करेंगी, तोतापरी variety of mango belongs to which state, तोतापरी जो ह की जाती है, इसके लावा आगे बात करें, question नमर 15, रतना variety of mango is a cross, ये cross से भी exam में question आते हैं, रतना की बात कर रहा है, यानि NAR, ठीक है, नीलम cross Alphanzo equal to रतना, तो नीलम और Alphanzo के cross से जो है आपकी रतना variety बनी है, इसके लावा RAS, ठीक है, रतना का और Alphanzo के cross से जो है सिं और ये आपके AFO के exam में आया हुआ question है, इसके लावा आगे बात करेंगे question number 16 की, यहाँ पर बात हो रही है, what is the optimum pH required for grab, grab के लिए कितना optimum pH यहाँ पर रहेगा, pH यानि की power of hydrogen ion concentration, तो यहाँ पर अगर right answer की बात करेंगे, तो 5.5 से 6.5 जो है optimum pH रहता है, अंगूर के लिए, grab के और ये आपके AFO में आया हुआ question है, 2018 में ये आया हुआ question है, 2018 में pH में इसे 3 question आयते continue, जिनको आगे हम जानेंगे, एक तो grab का हो गया, जो कि 5.5 से 6 pH यहाँ पर optimum रहेगा, second guava का पूछा था, what is the optimum pH required for guava, guava के लिए सबसे यानि अमरूत के लिए सबसे optimum उचित जो pH होगा, 6.5 to 8, जो pH है, वो सबसे बेस्ट होगा, guava के cultivation के लिए, इसके लावा आगे बात करेंगे, question number 18, what is the optimum pH required for banana, बनाना के लिए भी हाँ पर पूछा गया, banana, guava, grape, यानि 3 fruits crop से pH range पूछी गई है, जो कि आपको अच्छे जयाद कर लेना है, ये आगे आने वाले exam में भी आ सकता है, साड़े 6 साड़े 7 जो है, optimum pH माना गया है, बनाना के लिए, जो कि आपको याद रखना है, इसके लावा आगे बात कर रहे है, in banana, which nutrients is given in largest amount through fertigation, fertigation का मतलब होता है, कि जो irrigation का water है, उसके साथ जब आप fertilizer दे देते हो, fertilizer की application कर देते हो, with irrigation water is known as fertigation, ठीक है, तो potassium जो है सबसे तीन question आपके mango से हो गए, causal organism से दो से तीन question हो गए, यानि कि haughty culture में ये important topics है, जिनको मैंने अभी हाँ पर बताया है, इसके लावा बात करेंगे question number 20, which of the following is a perennial crop, तो ये जो है, आपके AFO में आया होग question है, perennial crops कौन सी है, तो option से आप समझ सकते है, coconut जो है, वो भुवरसी फ लेके 20 तक जितने भी question है, सब आपके AFO के अलग-अलग exam, अलग-अलग year में आय हुए है, पहले हम आपको इनको इसलिए cover करवा रहा है, ताकि आप हर एक subject के importance को समझ सकें, कि exam में किस type से question आ रहा है, ये question number 1 से 20 तक सभी question जो है, आपके IVPS AFO में आय हुए है, तो आशा question अच्छे सा समझ में आये होंगे और आपको topic भी clear हुआ होगा, और इस video का जो complete PDF है, आपको हमारे android application, agree mantra पर मिल जाएगा free of cost, जिसको आपको download करना होगा play store से, और इस application की link भी आपको video के description box मिल जाएगी, वहाँ से जाके भी आप इस PDF को download करके check कर सकते हैं, अब हम बात कर question of the day के बारे में, जिसका जवाब आपको comment section में बताना है, सही जवाब हम जानेंगे next part में, question है, inflorescence of onion is known as, यानि कि जो onion का inflorescence होता है, उसको हम किस नाम से जानते हैं, options है, साइम, स्परडिक्स, या फिर रजी मोज, तो दोस्तों, यह हो गई आज की video, I hope आपको video पसंद आएगी, video कैसी लगी, question कैसे लगे, आपको explanation कैसा लगा, आप comment section में अपनी राय जरूर दीजिगा, exam की तयारे में अच्छे से लगिए, मिलेंगे किसी और video में, तब तक के लिए, जै हिंद, जै भारत